जो स्थिति पानी की बनी हुई है, नहाने धोने से लेकर पीने तक का पानी बिल्कुल भी नहीं है।
मेरे को कोई नहीं हेल्प करता है, पानी कहीं से नहीं मिल रहा है, हेल्प कोई नहीं कर रहा है।
ये दोनों स्टेटों को मिलके चाहिए कि आप अपनी एक रंजिश के चक्कर में दिल्ली की जनता को क्यों मार रहे हैं?
लोगों ने इस बार मोदी साहब के सातों एमपी जिता दिए हैं, बीजेपी के सातों एमपी जिता दिए हैं, पर सातों एमपी इस टाइम गायब है।
मैनेज कर रहे हैं आप लोग, पहले ही बताइए।
हमारे एमएलए, हमारे काउंसलर ज़मीनी तौर पे उतरे हुए हैं और वो हम लोगों की मदद कर रहे हैं।
बाद में जब बाढ़ आती है तो haryana के पानी से ही आती है ना। आज हथनी कुंड में इतना पानी रोका हुआ है, अगर वो आज दिल्ली वालों को दे दें तो दिल्ली जो त्राही त्राही कर रही है पानी की वजह से, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है।
पानी को बिल्कुल ही नहीं आ रहे, कभी कभी थोड़ा थोड़ा गंदा पानी आ रहा है, उससे लोग बीमार हो रहे हैं।
भीषण गर्मी और दिल्ली वासी बूंद बूंद के लिए मोहताज। पिछले कई दिनों में आपने अपनी टीवी स्क्रीन्स पर, मोबाइल स्क्रीन्स पर ज़रूर देखा होगा कि दिल्ली वासियों को पानी नहीं मिल रहा है। प्रदर्शन करते आपने मटका फोड़ प्रदर्शन करते देखा होगा आपने पार्टियों को, लेकिन क्या वाकई दिल्ली वासियों को पानी नहीं मिल रहा है? और अगर नहीं मिल रहा है तो इसका कारण कौन है, इसकी वजह कौन है? क्योंकि aam admi party लगातार केंद्र की बीजेपी सरकार पर हमला बोल रही है, कह रही है कि haryana में जो बीजेपी सरकार है वो दिल्ली वासियों का पानी रोक कर बैठे हैं। तो वहीं बीजेपी लगातार aam admi party पर ठीकरा फोड़ रही है, लेकिन इसकी सच्चाई क्या है, यही जानने के लिए आज हम दिल्ली वासियों के बीच आए हैं। हम हैं दिल्ली के हरिनगर में और यहाँ लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये जो पानी की समस्या है इसकी असल वजह क्या है, क्यों उन तक पानी नहीं मिल पा रहा, दिल्ली की जनता इस पर क्या कहना चाहती है, ये दिखाने के लिए आज हम यहाँ आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है। haryana सरकार
मैनेज कर रहे हैं आप लोग, पहले ये बताइए।
हमारे एमएलए, हमारे काउंसलर ज़मीनी तौर पे उतरे हुए हैं और वो हम लोगों की मदद कर रहे हैं। हम हर को हर तरीके से पानी पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। हम अपनी शिकायत उनके पास लेके जाते हैं, वो हमारी शिकायत का निवारण कर रहे हैं।
लेकिन परमानेंट सोल्यूशन नहीं मिल रहा।
नहीं मिल रहा। ये हर गर्मी का यही हाल है, जहाँ की पता लगता है haryana गवर्नमेंट जो इसमें मेन मतलब कि पानी नहीं छोड़ रही है पीछे से, और दिल्ली तक पानी की समस्या बनी हुई है। और ये जैसी बारिश आएगी सारा पानी मूव कर देंगे दिल्ली की तरफ और वो बाढ़ की समस्या में तभी हो जाता है। और हिमाचल सरकार ने पानी देने के लिए बोल दिया है, बीच में haryana सरकार उसको भी रोक के रखी।
तो आपको लग रहा है कि बीजेपी गवर्नमेंट जो है?
बिल्कुल बिल्कुल, हमारे गुमशुदा सातों सांसद जो लापता हैं, इलेक्शन जीतने के बाद दिखाई नहीं दिए।
लेकिन अभी तो मटका फोड़ प्रदर्शन कर रहे थे पानी ना मिलने बांसुरी स्वराज भी देखी, मनोज तिवारी भी
तो देखी। बीजेपी वालों से पूछना चाहिए कि आप मटका प्रदर्शन कर रहे हैं और पानी छोड़ने में भी आपकी बीजेपी का ही सर हाथ है, आप उनको जाके क्यों नहीं बोलते कि पानी दे दें?
हाँ मैडम, पानी की समस्या तो बहुत ज़्यादा है दिल्ली के अंदर और पीछे से पानी रोका जा रहा है। हिमाचल सरकार दे देना चाहती है, देना चाहती है और haryana सरकार जो वहाँ के बीजेपी के हैं वो नहीं यहाँ पे पानी पहुँचाने दे रहे।
इसीलिए हमारी Atishi मैडम भी काफ़ी दिन से वहाँ पे बैठे हुए हैं, वो अनशन पे अनशन कर रहे हैं वहाँ पे, और आज उनकी थोड़ी तबीयत भी ख़राब हुई है। तो इसको देखते मद्देनज़र रखते हुए कि उनको इतना तो तरस आना चाहिए दिल्ली की जनता के ऊपर कि वहाँ से पीछे से पानी छोड़ा जाए। और जो हिमाचल सरकार अब बार बार वो ब्लेम देते हैं कि हम पानी छोड़ रहे हैं, यहाँ पे कर रहे हैं, haryana वाले बार बार रोक रहे हैं, कर रहे हैं। ये दोनों स्टेटों को मिल के चाहिए कि आप अपने एक रंजिश के चक्कर में दिल्ली की जनता को क्यों मार रहे हैं?
पानी का परेशान ज़्यादा है, दिल्ली में पानी बिल्कुल ही नहीं आ रहा है, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है। इसीलिए वो सब लोग चिल्ला रहे, चीखे चिल्ला रहे, पानी के अलावा क्या काम होता है, कुछ काम हो सकता है, नहीं हो सकता है ना पानी के अलावा।
तो अभी पानी कैसे मिल रहा है?
पानी को बिल्कुल ही नहीं आ रहे, कभी कभी थोड़ा थोड़ा गंदा पानी आ रहा है, उससे लोग बीमार हो रहे हैं।
aam admi party की सरकार है राज्य में, आपको पता होगा, वो लगातार कह रहे हैं कि haryana से जो बीजेपी की सरकार है उन्होंने पानी रोका हुआ है और वो पानी नहीं आने दे रहे हैं यहाँ पर। आपको लगता है कि ऐसा कुछ है?
हाँ, रोका होगा, किंतु इतनी हमने पता नहीं है, किंतु को रोक रहा होगा पानी haryana से ही पानी नहीं आ रहा दिल्ली में बिल्कुल ही।
कुछ और लोग हमारे साथ बातचीत करने के लिए जुड़े हैं, उनसे भी जान लेते हैं कि पानी की कितनी समस्या यहाँ पर इस वक्त है। सर, आपके यहाँ भी क्या पानी की समस्या है?
पानी सर मैडम पूरी दिल्ली में चल रही है, कोई एक जगह नहीं है, हर दिल्ली पूरी जगह चल रही है। लोग बहुत परेशान हो रखे हैं।
लेकिन आप देख रहे होंगे इस वक्त लगातार aam admi party बीजेपी पर, बीजेपी aam admi party पर आरोप लगा रही है। आप कैसे देखते हैं, आपको क्या लगता है कि क्यों पानी नहीं दिल्ली में आ पा रहा?
aam admi party के हाथ में जल बोर्ड है, वो देने की कोशिश कर रही है, पर जल कहाँ से आता है? haryana से आ रहा है, हिमाचल से आ रहा है। हिमाचल haryana के अंदर पूरी जो बीजेपी सरकार है छोड़ नहीं रही। हथनीकुंड जाओ, वहाँ पूरा उन्होंने बैरियर लगा के पानी बंद कर रखा है। अगर haryana में पानी खोल देता है तो हमारे पानी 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 समस्या खत्म हो जाएगी। पर यह है कि बीजेपी सरकार चाहती नहीं है कि दिल्ली में पानी आए, क्योंकि दिल्ली में पानी आएगा तो केजरीवाल सरकार चल रही है, वो एक दूसरे पे। अब केजरीवाल सरकार मांग रही है haryana से कि भाई पानी दो, पानी दो, पानी दो, पर पानी दे नहीं रहे वो लोग, क्या करेंगे?
मतलब पूरा पॉलिटिकल एजेंडा है।
पॉलिटिकल एजेंडा बीजेपी ने टाइट कर रखा है। अगर बीजेपी चाहे, मोदी जी चाहते हैं haryana को कहे ना, उनके जो मंत्री हैं उनको कहे कि भैया पानी छोड़ दो, पानी छोड़ देंगे, दिल्ली में पानी पानी हो जाएगा, कोई मुश्किल होगी नहीं। यूजीआर में पानी आएगा, सब जगह पानी आएगा, जमुना में पानी आएगा तो पानी आ जाएगा। पर पानी दिल्ली का तो अपना है नहीं, पानी सब haryana हिमाचल दे रहा है। और बीजेपी चाहती नहीं कि दिल्ली के अंदर केजरीवाल सरकार का नाम हो, और केजरीवाल सरकार कहते हैं ये पानी दो, वो तो लगे हुए हैं। अब एक बंदा कोशिश कर रहा है और दूसरा उसका काम नहीं करने दे रहा, तो इसका मतलब गलती किसकी है? इनकी आपस की लड़ाई है। आपस की लड़ाई क्या, बीजेपी एक डिक्टेटरशिप हो रखी है। मोदी चाहते नहीं है कि दिल्ली के अंदर केजरीवाल का नाम हो, तो ये चल रही है। aam admi party किस तरह डूबे, किस तरह बंद हो। आगे आने वाले इलेक्शन में छः महीना इलेक्शन है विधानसभा का। लोगों ने इस बार मोदी साहब के सातों एमपी जिता दिए हैं, बीजेपी के सातों एमपी जिता दिए हैं, पर सातों एमपी इस टाइम गायब है। कोई ये नहीं चाहता कि दिल्ली की सरकार, दिल्ली के अंदर पानी आए। उनका भी कर्तव्य बनता है, जनता ने उनको वोट दिया है, उनको जिताया है, तो उनका पानी उनके अंडर है नहीं है। और haryana से पानी तो दिला सकते हैं ना, पर कौन दिलाएगा? नहीं दिला रहे।
आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए जी, अब ये जो सातों, जैसे भाई साहब ने बोला है कि सातों एमपी जीते हैं दिल्ली से, तो उनका भी फ़र्ज़ बनता है कि दिल्ली के लोगों के लिए कुछ करना चाहिए उनको, क्योंकि उन्होंने इतनी भारी मतों से उनको जिताया है।
अब बीजेपी को मेरा हिसाब से ये राजनीति करनी छोड़ दें, जैसे पहले धर्म की राजनीति करते थे, अब ये पानी के ऊपर राजनीति करने लगे हैं।
बहन पानी तो आता ही नहीं है। एमपी जी अब ऐसे तैसे तो गुजारा तो करना ही पड़ेगा दिल्ली में।
कैसे कैसे गुजारा कर रहे हैं?
जब पानी नहीं देगा तो पानी के तभी गुजारा करना ही पड़ेगा। एमपी जीत भी गया।
aam admi party की आपको पता होगा जल मंत्री अनशन पर बैठी हुए हैं, कह रहे हैं कि haryana वालों ने पानी रोका हुआ है, वहाँ की बीजेपी सरकार
haryana वाला तो पानी रोक दिया है, haryana वाला पानी रोक दिया है, पानी मिल नहीं रहा है, नहीं मिल रहा है।
पानी नहीं मिल रहा है। कितना पानी दिन भर में कोई टैंकर वगैरह भेजा जाता है, कोई हेल्प?
मेरे को कोई नहीं हेल्प करता है, पानी का ऐसा नहीं मिल रहा है, हेल्प कोई नहीं कर रहा है। हाँ, मोदी क्या देगा, ना मोदी देगा ना केजरीवाल देगा, पानी नहीं मिलता है।
आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कितनी गर्मी है। हम यहाँ, हम भी यहाँ शूट करने के लिए आए हैं तो आप देख सकते हैं पूरा पसीना पसीना यहाँ पे हो गया है। ह्यूमिडिटी भी है, गर्मी भी बहुत है और उसके बीच में लोगों को पानी की परेशानी हो रही है। इसीलिए हम लोगों से जानने के लिए आए हैं, यहाँ पर जो दिक्कत है, परेशानी है, उसे समझने के लिए आए हैं। सर, क्या आपके यहाँ पे भी प्रॉब्लम हो रही है पानी की?
पूरी दिल्ली में प्रॉब्लम है इस समय, इसमें पूरी दिल्ली में प्रॉब्लम है और लगभग 28 लाख लोगों का यहाँ पानी रोक दिया गया है, तो वो पूर्ति कहाँ से होगी? वो पूर्ति तो होगी नहीं। और पानी तो एक मूलभूत मतलब कि सबकी ज़रूरत है, अगर उसे नहीं सरकार पूरा करेगी तो लोग कहाँ जाएंगे? अब बीजेपी की लड़ाई और आम आदमी की जो चल रही है पॉलिटिक्स, अब सबको पता है विधानसभा के इलेक्शन आने वाले हैं। अब विधानसभा के चुनाव को देखते हुए ही ये बीजेपी ने ये राजनीति चली है और लोगों को परेशान किया जा रहा है। और उनकी चाल यही है कि केजरीवाल को किसी तरह बदनाम किया जाए, इनके विधायक को बदनाम किया जाए और लोगों को परेशान करके ये अपना वोट का, वोट की राजनीति कर सकें।
मतलब आप कह रहे हैं कि जानबूझकर पानी रोका हुआ है?
बिल्कुल बिल्कुल जानबूझकर। देखिए, आपसे कुछ समय पहले आप देखें तो भरपूर पानी था, 24 घंटे बिजली थी। बिजली तो खैर अभी भी सही चल रही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पानी यका या कहाँ गया? जब दिल्ली के पास आपके अपना पानी नहीं है, अब मान लो आपके घर में जो आटा है वो चक्की से आता है, और चक्की वाला कहे मैं आटा दूंगा ही नहीं, तो आप रोटी कहाँ से बनाओगे? यही, यही हालत है जब haryana, haryana के ऊपर निर्भर है दिल्ली। अब दिल्ली haryana पानी नहीं दे रही तो दिल्ली वाले कहाँ जाएंगे? जो दिल्ली का हक है उसका पानी तो उनको देना चाहिए ना। अब तो सुप्रीम कोर्ट तक, कोर्ट तक जाना पड़ रहा है। Atishi जी जो, अ, aam admi party की जो, अ, अ, जल मंत्री हैं, वो भी, अ, अनशन पर बैठी थी, आज उनकी भी हालत ख़राब हो गई और वो आईसीयू में पहुंच गई। अब ये भाजपा वाले क्या जाते हैं, पूरी दिल्ली आईसीयू में पहुंचे।
एक्चुअल में जो स्थिति पानी की बनी हुई है, नहाने धोने से लेकर पीने तक का पानी बिल्कुल भी नहीं है। और पानी के बिना तो aam admi party, जो आम आदमी है वो बेकार है। हम जैसे तो इतने ज़्यादा दुखी हैं। हमने सोचा था कि चलो अब ये इलेक्शन होगा तो पानी ठीक हो जाएगा। ये सातों सीटें बीजेपी की जीती हैं। हमें था कि अब जो ये लड़ाई है इनकी कम होगी, ये haryana से जो पानी नहीं छोड़ते थे ये अब पानी छोड़ेंगे, haryana से ये पानी छोड़ेंगे। हर गर्मी में ये परेशान करते हैं और इस बार इन्होंने और परेशान कर दिया। ऐसा जीवन में कष्ट हमने नहीं सहा जो अब सह रहे हैं। aam admi party बंदा जो बहुत परेशान है। aam admi party जो हमारे केजरीवाल जी हैं वो काम करना चाहते हैं, वो पानी देना चाहते हैं, लेकिन आगे से अगर नहीं छोड़ेंगे तो इसकी लड़ाई ये चलती रहेगी।
तो दिल्ली की जनता से आपने सुना कि आखिर पानी को लेकर क्या समस्या है, दिल्ली की जनता की राय क्या है, ये हमने आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। लेकिन इस पूरे मामले को आप कैसे देखते हैं, कमेंट सेक्शन में आपकी राय जरूर शेयर कीजिएगा। देखते रहिए ABPLIVE.